Good morning sir. Good afternoon sir. Good afternoon.
चलिए एक फाइल अभी आपके पास में आई होगी ग्रुप पे और इसको है ना, हाँ इसका प्रिंट आउट आपको कल मिल जाएगा, सॉफ्ट कॉपी आपके पास में अभी आई, प्रिंट आउट कल दे देंगे आपको ना। तो बेसिक्स ऑफ ऑडिट में आ जाए, यहाँ से चैप्टर नंबर वन है हमारा। ऐसे हम आपको हर चैप्टर के नोट्स देंगे, इसके बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है, इसमें सब कुछ है। इसके बाहर ना तो आज तक कभी कोई क्वेश्चन आया है ना कभी आएगा। फिर भी आप चाहें तो अपनी कन्वीनियंस के लिए मॉड्यूल से पढ़ सकते हैं, अगर आपको लगता है पढ़ने की जरूरत है तो। वैसे I am pretty confident आप ऐसा नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आपको ये मिल गया तो उसके बाद में वो ऑप्शन तो आप चाहेंगे तो भी एक्सरसाइज नहीं करेंगे, फिर भी उसमें से चाहो तो पढ़ लेना, है ना। ये जो पूरे नोट्स है ये भी totally based on study material of institute उसी पर है। हमने भी कुछ आउटसाइड से इसमें कोई एड ऑन वेड ऑन नहीं करा, थोड़ा बहुत उसको सिंप्लीफाई कर दिया, थोड़ा सा बेकार की चीज़ें उनको हटा दिया, बस इतना ही करा है और इसमें कोई ज़्यादा तामझाम इसमें नहीं डाले, है ना। तो इससे हमें ये फ़ायदा मिलेगा कि कल को अगर एग्जाम में जो आंसर शीट आती है एग्जामिनर के पास में, उसमें आंसर मॉड्यूल के ही होते हैं, तो वो मिसमैच होने की संभावना खत्म हो जाती है। <clears throat> पहले तो चल जाता था, आज से दो साल पहले तक तो सब चल रहा था दुख पल में, कोई टीचर कोई भी नोट्स बना देता था और सब पास हो जाते थे। अब थोड़ा सीरियस मैटर हो गया, तो मॉड्यूल के हिसाब से चलना थोड़ा ज़रूरी है। आंसर शीट जो आएगी एग्जामिनर के पास में वो मॉड्यूल वाली आएगी, इसलिए हमने लैंग्वेज में भी बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करें। आप लोग भी देखो, आप मेरा ये पर्सनल सजेशन है, आप बोलोगे तो हम चैप्टर नंबर दो से आसान भाषा में बना देंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। आसान, इतनी आसान बना देंगे कि तुमने पढ़ा और याद हो गया, नंबर आएंगे नहीं आएंगे वो मेरी गारंटी नहीं है ना यार। वो तो हो गई ना, मैं अगर किसी चीज में अपना बेवजह उंगली करूंगा, जो इंस्टीट्यूट ने लैंग्वेज लिखी है अब मैं उसको चेंज करूंगा तो सिंप्लीफाई करने के लिए लैंग्वेज तो बदलना ही पड़ेगा ना। अब कल को आंसर शीट से मिसमैच करेगा तो नंबर तुम्हारे कटेंगे। तो मेरा आप लोगों से ये एक सजेशन है कि आप प्लीज थोड़ा सा टफ पढ़ने की अब आदत डालें, है ना, थोड़ा सा एडवांस्ड वर्जन हमें पढ़ना चाहिए। डेफिनेशंस दे रखी हैं ऑडिट की, तीन डेफिनेशंस हैं, पर तीन दिख रही हैं, एक तो आईसीआई ने दी, एक स्पाइसर एंड पैगलर ने दी, पर आपको दोनों ही नहीं पढ़नी। तीसरे वाले डेफिनेशन भी आईसीआई ने दी है, बट वो स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग में दी है। अब ये स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग क्या होता है, जैसे आप लोग अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स सुनते हैं या पढ़े होंगे आपने, इसी तरीके से एक होता है auditing standards, accounting standards and ऐसी ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स। चूंकि दोनों का एब्रीविएशन जो हम बनाते वो बन रहा था ए एस ए एस, इसीलिए बस just to make a differentiation हमने इसको स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग कर दिया। और कोई इसके पीछे रॉकेट साइंस नहीं है, कोई लंबा चौड़ा इसमें नहीं है कि भाई ए एस ए एस बोलेंगे तो कंफ्यूजन होता, ए एस एस ए, ठीक है, स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग आपके लिए मतलब जब भी आप फाइनेंस ऑडिट करेंगे, I hope अगर आपको याद हो तो परसों के लेक्चर में हमने आपसे कहा था कि तीन तरह की ऑडिट्स होती है, फाइनेंस, अकाउंट, कॉस्टिंग और सेक्रेटरियल ऑडिट। तो जैसे फाइनेंस ऑडिट के लिए स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, ऐसी कॉस्टिंग के लिए होते हैं cost accounting standards and cost auditing standards, cost accounting and cost auditing. Okay, अब कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो है वो आपके इंटर में कॉस्टिंग में थोड़े से हैं, मतलब वैसे टोटल 24 कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हैं, cost accounting 24 cost accounting standards 1 to 24। Okay, तो इंटर में कॉस्टिंग में डाले, थोड़े से डाले, ओवरव्यू दिया, तो जो भी आपके टीचर होंगे कॉस्टिंग के वो आपको पढ़ा देंगे। फाइनल में अगर आप पहुंचे <clears throat> तो वहां पर एक सब्जेक्ट आएगा कॉस्ट ऑडिट, जैसे यहाँ ऑडिट है ना, वहां आएगा कॉस्ट ऑडिट, वहां पे वो 24 कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स बहुत डिटेल में पढ़ने, बहुत डिटेल में, 15 नंबर का क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो वो कॉस्ट अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स पढ़ोगे और वहीं पे आप पढ़ोगे कॉस्ट ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स, उससे पहले आपको कॉस्ट ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स नहीं पढ़ने, ठीक है। अभी हम लोगों को यहाँ पे क्या पढ़ना है, हम लोग को स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग पढ़ना है। They are applicable to finance audit, not to the cost audits. <clears throat> Clear? उसमें जो सबसे पहला कॉस्ट, सॉरी पहला स्टैंडर्ड्स एंड ऑडिटिंग है वो है 200। Now you like might confused why the numbers are 200 and 210, 220, 30, numbers ऐसे ही हैं। 200 इसके नंबर्स ऐसे हैं 200, 210, 220, 30, 40, 50, 60, 65, फिर 299, then 300, 305, 310, 320, 330, then 400, 402, 500, 501, 505, 510, 520, 30, 40, 50, 60, 70, 80, then 600, 610, 620 and then 700, 701, 5, 6, 10, 20 and 800. So ये जेन्युइन क्वेश्चन मन में आ सकता है कि सर ये नंबरिंग क्या बेवकूफ़ी भरी कर रखी है ना, ये क्या है, मतलब 1 2 3 4 चल रहा था ना अच्छा खासा। ये एक्चुअली क्या है ना कि इंटरनेशनल जो ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हैं इंटरनेशनल, हमने सोचा यार जरा उनके हिसाब से हम अपना बनाएं। अब उनके नम, उनके तो बहुत सारे हैं, तो उन्होंने भी, उन्होंने तो अपने हिसाब से 1 2 3 ऐसे स्टार्ट करा, बहुत सारे ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हो गए। तो उन्होंने क्या एक कैटेगरी बना दी, like those auditing standards which is belonging to the audit evidence. So they created a separate category starting from 500 to 599. Those auditing standards belonging to the audit reporting, so they specifically created a category called 700 to 799. यानी अभी ऑडिट रिपोर्टिंग से लेके जो भी ऑडिटिंग स्टैंडर्ड होंगे उनका नंबर 700 से चालू होगा, 700, 701, 702 ऐसा। और उन्होंने ऐसे चालू करे तो उन्होंने बहुत सारे बना दिए, 701, 2, 3, 4, 5, 6। अब इंटरनेशनल में तो 150 ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हैं। हमारे इंडिया में पहले कैसे चलता था, 1 2 3 4 5 6, हमारे पास 32 ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स हैं। अब हमारे क्या ना, हम कितना भी अपने आप को इंटरनेशनल दिखा दें लेकिन रहेंगे तो देसी। <clears throat> ब्रांडेड पहनने से थोड़ी ना हम लोग ब्रांडेड हो जाएंगे, रहेंगे तो देसी। अब हमको लगा यार पहले तो जोश जोश में अनाउंस कर दिया कि यार हम लोग है ना फॉरेन वाले auditing standards, international auditing standards के हिसाब से चलेंगे। फिर जब इंटरनेशनल ऑडिटिंग स्टैंडर्ड पढ़ा ना तो हमें हमारी औकात नजर आ गई कि यार अपने से नहीं हो पाएगा ये, अब क्या करें, लेकिन अब तो बोल दिया। तो इंस्टीट्यूट ने क्या करा, ऑडिटिंग स्टैंडर्ड तो अपने ही रख लिए, मैटर चेंज नहीं करा, और उससे जो भी कॉरेस्पॉन्डिंग इंटरनेशनल ऑडिटिंग स्टैंडर्ड था ना, नंबर उसका उठा लिया। मतलब मसाला अपना है, नंबर उनका। अब बोल दिया कि इंटरनेशनल करेंगे तो कुछ तो करते ना, तो इसलिए इसके नंबरों की धज्जियाँ उड़ गई। अब जो अपने यहां एक है उनके वहां 200 है, तो हमने कहा हमारा भी 200। जो हमारे यहां पर दो है उनके यहां पे 210 वाले हमारा भी 210। अब समझ में नहीं आ रहा ऐसा क्यों चल रहा है, लेकिन अब चल रहे हैं। तो इसलिए थोड़े से ऑकवर्ड्स हैं। तुम्हारे जो ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स है कॉस्ट ऑडिटिंग, उनका नंबर भी ऐसा ही है, 101, 102, 103, 100, पर उसमें एक अच्छी बात है कम से कम क्रोनोलॉजी तो है, 101, 102, 103, 104, है ना, ऐसे चार हैं। और ऑडिटिंग में तो, अकाउंटिंग में तो दिक्कत ही नहीं है, 1 2 3 4 ही, ठीक है। तो जगह जगह आपको ये सारा मैंने आपको क्यों बताया इतनी सारी रामायण, जैसे यहाँ पे ऐसे 200 नंबर आया, ऐसे आगे बहुत सारी जगह अलग अलग ऑडिटिंग स्टैंडर्ड्स का रेफरेंस आएगा, कहीं ऐसे 210, कहीं ऐसे 500। तो आपको पहले से पता रहे कि ऐसे का मतलब क्या है, नंबर क्या है, ये नंबर ऐसा क्यों है, राइट। तो ऐसे 200 बेसिक स्टैंडर्ड है, ये आपको बताता है ऑडिट का डेफिनेशन, ऑडिट के फीचर्स, ऑडिट का ऑब्जेक्टिव। और इसके अकॉर्डिंग डेफिनेशन क्या है जो हमने कल लिखा था, it is an independent examination of financial information of any entity. When, बीच की लाइन मैंने काटी हुई है इंटेंशनली, अभी इसको समझाएंगे। When such examination is conducted with a view to express opinion. मैंने कल ही आपको एक बात कहा था कि आप किस तरीके से लिखते हैं इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो उन्होंने आज एक नई लाइन लिख दी, when examination is conducted with a view to express opinion. हमने क्या लिखा, with the objective to conduct an opinion, to express an opinion on truth and fairness. आप कैसे भी लिखो कोई फर्क नहीं पड़ता, अल्टीमेटली दो चार बातें याद रखनी है, इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन और express, expression of opinion. True and fair डाल दोगे तो थोड़ा अच्छा रहेगा, उससे थोड़ा सा बेटर आ जाएगा, इतनी सी बात। अब बीच में देखो एक लाइन लिखा है वेदर प्रॉफिट ओरिएंटेड और नॉट। हम लोग जब ऑडिट करते हैं ना तो हम तो फ्री में ऑडिट नहीं करते, हम तो पैसे लेंगे। अभी तुम्हारी एंटिटी चैरिटेबल है तो मैं क्या करूं उसमें, भाई तुम चैरिटी कर रहे हो, मान लो आज अगर DCC वाले चैरिटी कर रहे हैं और फ्री में पढ़ाएं तो करो, मैं थोड़ी करूंगा, मैं तो पैसे लूंगा। तो मेरे लिए क्या फर्क पड़ता है वो एंटिटी जिसके यहां मैं पढ़ा रहा हूं वो प्रॉफिट ओरिएंटेड है या नहीं है, फर्क पड़ता है। और क्या अगर कोई एंटिटी प्रॉफिट ओरिएंटेड है और कोई एंटिटी प्रॉफिट ओरिएंटेड नहीं है, मेरे पढ़ाने के तरीके में फर्क आ जाएगा क्या? तो सेम ही रहेगा, क्योंकि पैसे तो मैं दोनों से ले रहा हूं। तो ऐसी जब हम ऑडिटिंग करते हैं हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी एंटिटी प्रॉफिट ओरिएंटेड है, नॉन प्रॉफिट ओरिएंटेड है, हम सेम ही रहेगा। हाँ, इस बात से फर्क आ सकता है कि आपकी एंटिटी का नेचर क्या है। Like if you are a company तो मेरा ऑडिट प्रोसीजर कंपनी के हिसाब से चलेगा ना। अब कंपनी है तो कंपनी एक्ट का भी ध्यान रखना पड़ेगा, कंपनी में जो तरीके होते हैं काम करने के वो भी ध्यान में रखने पड़ेंगे। पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनरशिप फर्म का हिसाब चलेगा, एलएलपी है तो वो फर्क आ सकता है, लेकिन जो बेसिक तरीका ऑडिट करने का वो फर्क नहीं पड़ता। इसलिए इन्होंने क्या लिखा, वेदर प्रॉफिट ओरिएंटेड और नॉट। मैंने लाइन ही काट दी, जब फर्क पड़ ही नहीं रहा तो फिर ये लाइन भी क्यों लिखना, वेदर प्रॉफिट ओरिएंटेड और नॉट। हमारे लिए सब ऑडिट सेम है। It is an independent examination of financial information of an entity with a view to express opinion on truth and fairness of financial statement. या ये वाला लिख दें, when such examination is conducted with a view to express opinion और एक्सप्रेसिंग ओपिनियन। बात समझ में आ गई? इस डेफिनेशन को याद करने में कोई तकलीफ तो नहीं है, बिल्कुल आसान है। नाउ एक डिफरेंस है अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग। बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग में क्या फर्क होता है, दोनों में डिफरेंस। पहली बात तो मुझे लगता है कि कंपैरिजन जो होता है ना, आपको पढ़ा, पढ़ाते पढ़ाते पढ़ते पढ़ते आपको ऐसा लगेगा यार ये आदमी जितना ज्यादा पढ़ाता है ना उससे ज्यादा तो क्रिटिसाइज करता है, मतलब ये पढ़ाता कम है और icmai ICA की बुराइयां ज्यादा करता है। मैं करूं क्या यार, सिलेबस ही ऐसा है। अकाउंटिंग एंड ऑडिटिंग दोनों अलग अलग है। दो चीजों में डिफरेंस तब पढ़ा जाता है जब उनमें हमें रिजेम्बलेंस नजर आ रही हो, तो हमें डिफरेंस करना है, तभी तो पढ़ेंगे। अब कोई पूछे अकाउंट्स में और ऑडिट में डिफरेंस, अरे है ही अलग अलग यार, डिफरेंस क्या बताएं, है ही अलग अलग, दोनों का कोई रिलेशन, कोई चीजों में, दो चीजों में रिजेम्बलेंस हो तो आदमी डिफरेंस पड़ता है, है ना बचपन में। अब आप बेवकूफी पढ़ाओगे तो क्या ही करेंगे, अब मजबूरी में पढ़ाना पड़ेगा आपको। चलो तुम ये बता दो अकाउंटिंग का मतलब क्या होता है, ये तो तुमको अच्छे से आता होगा, अकाउंटिंग तो इलेवन से पढ़ रहे हो। What is accounting? Don't tell me कि sir books of accounts maintain करना इज अकाउंटिंग, ये तो बिल्कुल मत बोलना sir journal entry ledger trial balance banana is accounting, ये तो प्रोसेस है। ओके, व्हाट इज अकाउंटिंग? अरे वही तो बोला अभी कि ये नहीं बोलना है। हाँ ये अच्छा, समराइजिंग, वेट वेट, समराइजिंग,
Analyzing, classification, recording, analyzing, summarizing of the patient of
इसमें कुछ मिसिंग है दीदी, एक बार दोबारा बोलना, दीदी कह रहे हो तो भूल गई। <laughs> तीन चीजें बोले थे ना आपने, पहला, हाँ
recording, summarizing, analyzing of the information of transaction.
बस बस बस, हाँ, इन तीनों के अलावा कुछ ऐड होगा क्या यार? मटर पनीर बनाने के लिए हमको क्या चाहिए? मटर और पनीर। यार अकाउंटिंग पढ़ रहे हैं तो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन तो होगा ना मेरे बेटे। हाँ क्या कलेक्टिंग, हाँ ठीक है ये भी, और इंटरप्रिटेशन हम थोड़ी निकालते हैं यार, वो तो ऑडिटर निकालेगा, यूजर निकालेगा। हम जब बना रहे हैं, why we need to make an interpretation? अरे वो तो फिर इलेवेंथ का रट लिया, पर अच्छा है, लेकिन इंटरप्रिटेशन नहीं होता है, गलत लिखा हुआ है। और क्लासिफिकेशन भूल गए भाई, बाकी सारा अच्छा बोला तुमने, सब बढ़िया बोला, क्लासिफिकेशन मैंने इसलिए आपसे दोबारा बोला था कि आपने वो एक दोबारा मेरे को डाउट लग रहा था कि आपने बोला नहीं बोला, कोई बात नहीं।
Classification is important. P and L में डालना है, बैलेंस शीट में डालना है, करना पड़ेगा ना। So collecting the information, classification the information, फिर उसके बाद में समराइजिंग। समराइजिंग क्यों? P and L balance sheet. ये हम जो जनरल एंट्री से ट्रायल बैलेंस तक जाते हैं, पी एंड एल तक जाते हैं, कर क्या रहे हैं? समराइजेशन ही तो कर रहे हैं। So collection, classification, summarization, presentation, presentation. Okay, so what is the difference in trial balance and balance sheet, uh, trial balance and financial statement? क्या बोले, दोबारा बोलना।
Trial balance is statement, not.
No no, that is not the question. The question is what is the difference. Okay, उसमें फाइनेंशियल की जगह स्टेटमेंट वर्ड लगा दिया, so it became an statement and it is not a statement, it is a statement, it is not a, ये डिफरेंस है। नहीं नहीं, trial balance and financial statement में डिफरेंस।
The financial statement position show करता है।
बेटा म्यूचुअल डिस्कशन नहीं करना, मेरे को बताओ आता है तो। हाँ क्या बोले?
बिजनेस की फाइनेंशियल होता है
तो यार ट्रायल बैलेंस में और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में सेम इंफॉर्मेशन तो होती है यार, क्या आप बताओ ना, आपने बनाया ना
मैथमेटिकल एक्यूरेसी।
अर्थमेटिकल या मैथमेटिकल एक दिखती है और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में नहीं दिखती?
वो भी दिखती है लेकिन अ,
नहीं नहीं, वो भी दिखती है। और, और क्या दूसरा क्या दिखता है उसमें? और
उसमें वो उसमें उससे कुछ ज़्यादा दिखता है।
ये ये तो हो गया, अच्छे लगते हो, बड़े अच्छे लगते हो। अब क्यों अच्छे लगते हो, बड़े अच्छे क्यों पता नहीं। हाँ
Price from our accounts, but financial statement shows our whole.
okay, so but financial statement we do prepare from the trial balance only, and whatever the figures in the trial balance shown, they used to be taken in the financial statement. Nothing has added except, uh, closing stock. तो वो अगर अकाउंट्स का समरी है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी अकाउंट्स का समरी है। Like see what is the difference? Same profit तो ट्रायल बैलेंस से भी निकाल सकते हो ना, कैलकुलेटर लेके बैठो, ट्रस्ट भी निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते हो, तो वो तो क्या डिफरेंस ही तो है। Profit is just a balancing figure या लॉस, और तो कुछ है नहीं ना उसके अंदर, तो उसमें क्या नया है? कोई डिफरेंस नहीं होता है, सिर्फ एक डिफरेंस है, that is presentation. आप और मैं, अगर आप हमें मतलब कोई भी हमें ट्रायल बैलेंस दे या P and L balance sheet दे, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हमें कोई रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ता। आप हमें ट्रायल बैलेंस दे दो, अपन तो कॉमर्स के लोग हैं ना, ट्रायल बैलेंस दे दो, नीचे क्लोजिंग स्टॉक लिखा हुआ है, हम दो मिनट में बता देंगे कंपनी की औकात क्या है। पी एंड एल निकाल लेंगे ना, प्रॉफिट लॉस अपने को पता नहीं है क्या कि इनकम कौन से, छाट लेंगे ना, छाट लेंगे फटाफट से कि ये इनकम है, ये एक्सपेंसेस है, इनकम में से एक्सपेंसेस को लेस करा गया, प्रॉफिट या लॉस, एसेट्स है। पर एक लेमैन को देखो, do do he understand the trial balance? No, he is not a commerce like person, है ना, so you don't understand what is debit what is credit. तो उसको ऐसे फॉर्मेट में चाहिए जहां उसको दिमाग नहीं लगाना पड़े। अब आप कहेंगे सर पी एंड एल में भी दिमाग तो लगाना पड़ता है, डेबिट क्रेडिट क्यों लगाना है, एक्सपेंसेस इनकम लिखा ना। अब यार बोलो इतनी भी अक्ल नहीं है उसके अंदर, इनकम में से एक्सपेंस को लेस करेंगे तो प्रॉफिट आएगा, तो फिर यहां से कूद के आत्महत्या कर ले तू, जब तेरे को इतना भी नहीं आता। ये तो कॉमन मैन को भी पता है यार, वो चाय वाला उसको भी पता है कि इनकम में से एक्सपेंसेस को लेस करेंगे तो प्रॉफिट या लॉस आएगा। वो हमें बताने की जरूरत है क्या? आपको क्यों मालूम करना है एक्सपेंसेस का डेबिट बैलेंस होता है, और आपको क्यों जानना है कि इनकम का क्रेडिट बैलेंस होता है? आप मत जानो, आप ये देखो ये इनकम है, दिख रही है इनकम है, ये एक्सपेंसेस है, assets and liabilities. Why do you why do you want to know what is the balance of assets, whether it is debit और क्रेडिट? अरे मत जानो ना भाई, एसेट्स है लायबिलिटीज है, सिंपल, इतना ही फर्क है और कोई फर्क नहीं है। इसीलिए ऐड करना जरूरी होता है presentation, collection, classification, summarization and presentation. Presentation is like presenting it in the form of legitimate, okay, क्योंकि वो लोगों के समझ में आना चाहिए। इसको बोलते हैं अकाउंटिंग। ऑडिटिंग तो आपने पढ़ी ली अभी। आओ अब हमको डिफरेंस पढ़ना है इसके अंदर, तो डिफरेंस देखते हैं क्या है दोनों में। देखो, आइडेंटिफिकेशन या collection of data, classification and summarization. Analysis हम नहीं करते, एंटिटी के शेयर होल्डर्स, यूजर्स एनालाइज करेंगे या ऑडिटर एनालाइज करेगा। ऐसा बोलूं, इस काम के लिए यानी एनालिसिस करने के लिए हमने इतनी मेहनत करी, वरना तो हम आपको जनरल एंट्री भी दे सकते थे ना, वरना तो हमारी अकाउंटिंग तो जनरल एंट्री में निपट गई थी। हमारी एंट्री, हम तो, हमारे तो वही काम हो गया था ना, जनरल एंट्री करते करते ट्रायल बैलेंस या लेजर या फाइनेंशियल स्टेटमेंट तो उसी से बनकर आया ना, तो हमारा काम तो वहां हो गया था। आपके लिए हमने क्या करा, ये सारा काम करा, ठीक है। So now see the difference. Accounting, पहला डिफरेंस यही है, accounting is collection, classification and summarization of data for preparation of financial statement. What is auditing? It is analytical and critical examination. Analytical and critical. Analytical क्यों? क्योंकि एनालाइज करना है, आपने पी एंड एल में डाला तो क्यों डाला, रेवेन्यू में क्यों डाला, रेवेन्यू नेचर का क्यों माना, कैपिटल नेचर का क्यों नहीं माना, इसको यहां क्यों लेकर गए, क्या इसको आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग डाला नहीं डाला, लॉ के अकॉर्डिंग डाला नहीं डाला। What is critical examination? Analytical तो ठीक है, क्रिटिकल है ये क्या बात है, एनालिटिकल कर रहे हो तो ढंग से नहीं कर रहे क्या यार? <laughs> ढंग से क्या होता है, वो तो एनालिटिकल हो गया ना।
ये इसमें जो है
ये है ना क्रिटिसाइज वाला क्रिटिकल है,
तो टफ होता है काम।
ये वो वाला क्रिटिकल नहीं है, समझ गए? हाँ, क्या बोले, कुछ बोलो ना, कौन?
चलो कोई नहीं, अच्छी बात है, तुम एटलीस्ट ट्राई तो तुम जवाब दे रहे हो, यही मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। चुप तो नहीं बैठे, गलत बोल रहे हो वो कोई मुद्दा नहीं है, वो तो चलेगा, पर तुम चुप बैठे रहते हो ना वो अच्छा नहीं लगता है। अभी बीच में एक मिनट, एक मिनट के लिए रोक रहा हूँ। दो चार पांच दस बार बीस बार गलत जवाब दोगे ना तब इक्कीस बार अपने आप सही जवाब देना सीख जाओगे, लेकिन अगर बीस बार गलत जवाब नहीं दोगे ना तो कभी जवाब देना ही नहीं सीख पाओगे, इसलिए बोलते तो रहो। हाँ अब आप बोलें प्लीज। नहीं नहीं, चलो मैं बताता हूँ क्रिटिकल का मतलब क्या होता है। देखो चूंकि हम जब ऑडिट करते हैं, ये तो आप मान के चलो अकाउंटिंग हुई होगी तो गलतियां तो हुई होंगी यार, ऐसे तो कोई एंटिटीज दुनिया में नहीं होती। अब मैं तो गलतियां निकाले जा रहा हूं, निकाले जा रहा हूं, बता दूंगा, लेकिन हम लोग हाथ किया तो उसको एक क्रिटिकल इवैल्यूएशन करते हैं, जस्ट टू टेल you कि इसको बेटर कैसे किया जा सकता था। एक होता है बुराई करना, एक होता है क्रिटिसाइज करना, दोनों में क्या फर्क होता है? बुराई करने का एक ही इंटेंशन होता है, क्या मजा आता है बस, फायदा कुछ नहीं होता। सच में बुराई करने का और कोई रीजन नहीं होता है। मैं इसकी बुराई कर रहा हूं, मेरे को मजा आ रहा है, सेटिस्फेक्शन हो रहा है, कर तो मैं इससे अच्छा कभी सकता ही नहीं हूं, इसलिए तो बुराई कर रहा हूं। क्रिटिसाइज वो व्यक्ति करता है जो इससे बेटर कर सकता है, and I am not like my intention is not to like backbiting, okay, my intention is to make an improvement in you. मैं आपको बताऊंगा कि आपको बेहतर कैसे करना है, और मैं आपको इतना बता सकता हूं जब मुझे बेहतर करना आता है, उसको बोलते हैं क्रिटिसाइज करना। ऑडिटर का भी कोई इंटेंशन नहीं है एंटिटी की बुराई करना। क्यों करूंगा बुराई मैं यार, मैं यहाँ बुराई करने थोड़ी आया हूं। मैं आपको बताऊंगा आपने क्या गलतियां करी, और वो गलतियां तो मैं शेयर होल्डर को बताऊंगा क्योंकि उन्होंने मुझे भेजा। पर मैं आपको यह भी बता दूंगा हाथ किया अगर मुझे लगा how you can improve it, और आप इसको सही कैसे कर सकते हैं। That is why it is called as a critical examination. So auditing is an analytical and critical examination of books of accounts, financial records and financial statement. आप इस पूरे को हटाकर आप एक सिंगल वर्ड्स भी, दो वर्ड्स भी लिख सकते थे, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, वो भी लिखोगे तो भी चलेगा। So it is analytical and critical examination of financial information and financial statement. थोड़ा बड़ा करना है तो जनरल एंट्री, लेजर ऐसा लिख देना। Second, it is recording of transaction at the time of occurrence. ये अकरेंस वर्ड याद रखना, चैप्टर नंबर आठ में काम आएगा, सात में सॉरी। अकरेंस है ना, अकरेंस का मतलब होता है होना, कोई ट्रांजैक्शन का होना, that is called occurrence. तो अकाउंटिंग कब होती है? जब ट्रांजैक्शन हो रहा है। ऑडिटिंग कब होगी? पोस्ट टू अकरेंस, यानी जब आपने अकाउंटिंग कर ली उसके बाद ही तो ऑडिटिंग करेंगे, कभी भी पैरेलल ऑडिट नहीं होती है। And that is why, listen this carefully, auditing is known as a postmortem activity. एक होता है पोस्टमार्टम, पोस्टमार्टम खाली वो बॉडी का चीरफाड़ ही नहीं होता। पोस्टमार्टम का मतलब होता है कोई भी चीज जो हो चुकी है उसके होने का कारण जानना, इसको बोलते हैं पोस्टमार्टम, समझे आप? तो हम हम पोस्टमार्टम करते हैं, यानी किसी ट्रांजैक्शन के होने के बाद हम आइडेंटिफाई करते हैं whether it was properly recorded और नॉट, फर्जी ट्रांजैक्शन तो नहीं है, प्रॉपर एविडेंसेस थे ना। एक होता है प्री मॉर्टम, प्री मॉर्टम मतलब किसी चीज के होने से पहले वो ज्योतिषी करते हैं, उनका काम है प्री मॉर्टम करना। हम क्या करते हैं? Postmortem, right. So auditing is post examination of transactions. Third, it measures the business events in monetary terms. ये बेवकूफ है गधे। बचपन में इलेवेंथ में हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा, money measurement concept, I hope you remember. Accounting में मनी मेजरमेंट होना जरूरी है, इसका कोई कोई सेंस नहीं था क्योंकि ये डिफरेंस का पॉइंट कभी हो ही नहीं सकता। हम तो उसी की तो ऑडिट करेंगे जो रिकॉर्ड्स में, तो टेक्निकली देखे तो हमारा भी मॉनेटरी टर्म्स में हो गया, हम तो आपने जो रिकॉर्ड्स में डाला वही तो नहीं, नहीं हम लोग ऑडिटिंग करते समय नॉन मॉनेटरी आइटम भी चेक करते हैं, कल ही पढ़ाया था ना, राइट। कुछ नॉन फाइनेंशियल करना पड़ता है, राइट। अकाउंट्स के अंदर आप कभी भी नॉन फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, सैलरी लिखोगे तो आगे you can't include number of employees, number of days, ये तो नहीं डाल सकते ना, लेकिन ऑडिटिंग करते समय चेक करना पड़ता है। See, it measures the business events in monetary terms. Auditing reviews financial records to form an opinion on authenticity of financial information. हमने क्या लिखा? We review financial records. Financial record is made up of financial and non-financial information both. Financial record financial statement पे नहीं आएगा, रिकॉर्ड में तो आ ही सकता है। जनरल एंट्री करते हो, नीचे नरेशन लिखते हो ना, नरेशन में लिखते होंगे ना पूरा, तो उसमें तो नॉन फाइनेंशियल डेटा भी डाला ना। और हमने क्या एग्जामिन करा, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन या फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स, तो हमने दोनों देख ली। Next, the primary responsibilities of the management to maintain the financial records. देखो ये मैं एक बार हटा रहा हूं, फिर मैं बाद में बताऊंगा काटा क्यों। हम प्राइमरी वर्ड यूज कब करते हैं? प्राइमरी जब सेकेंडरी भी है, जब मान लो एक ही बंदे की जिम्मेदारी है, तो ये लिखने का कोई सेंस बनता है कि प्राइमरी इसकी सेकेंडरी इसकी? नहीं समझा मेरी बात? किसी काम पे दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो डिसाइड करेंगे प्राइमरी। अब है ही बंदे की एक जिम्मेदारी, तो प्राइमरी सेकेंडरी क्या होगा? तो अकाउंट्स बनाने का काम कभी ऑडिटर करेगा क्या? कभी नहीं करेगा, कर ही नहीं सकता। क्यों? इंडिपेंडेंट नहीं रहेगा ना। अगर मैं रिकॉर्ड्स बनाऊंगा तो इंडिपेंडेंट कैसे रहूंगा? तो, तो अकाउंट्स बनाने की जिम्मेदारी तो मेरी है ही नहीं, तो फिर किसकी है? कौन सी, प्राइमरी या सेकेंडरी? दोनों वही है, इसीलिए प्राइमरी वर्ड लिखने का कोई सेंस नहीं था। समझ गए आप? It is the responsibility of the management, accounts banana is the responsibility of management, और उनको एग्जामिन करना हमारी, तो हमारी कोई सेकेंडरी नहीं है, वो भी हमारी प्राइमरी है, क्योंकि रिकॉर्ड्स को एग्जामिन तो हम ही कर रहे हैं ना, तो सेकेंडरी कहां से हुई? हमारी प्राइमरी, दोनों की दोनों वो वाली अकाउंट्स मैनेजमेंट की है, ये हमारी है, उसके लिए वही प्राइमरी सेकेंडरी दोनों वही है, यहाँ पे मेरे लिए भी वही है। देखो द ऑडिटर्स रिस्पॉन्सिबिलिटीज टू, यहां नहीं लिखा है इन्होंने वर्ड ये, auditors responsibilities to review the financial statements and to give opinion on truth and fairness. Clear? यहां तो कोई कंफ्यूजन नहीं, पक्का आ रहा है समझ में अच्छे से? Good. An accountant works for और अंडर द मैनेजमेंट। हाँ, अकाउंटेंट मतलब जो अकाउंटिंग कर रहे हैं वो मैनेजमेंट कर रहे हैं, पर हम, हम तो किसी के बाप से नहीं डरे, हम किसी से नहीं डरते। देखो क्या लिखा है साफ, कल समझाया था आप किसकी सुनोगे, मैनेजमेंट की शेयर होल्डर की? हम किसी की नहीं सुनते, किसी की जिन्होंने पैसे दिए उनकी भी नहीं सुनते, क्यों सुने आपकी भी हम? वी आर केपेबल, हमको आता है ऑडिट करना, तुम सिखाओगे हमें ऑडिट करना है? हमको ही बुला रहे हो ऑडिट करने के लिए और हमको ही सिखा रहे हो ऑडिट कैसे करना है, इसका कोई लॉजिक निकलेगा क्या? तो हम नहीं सुनते किसी की, we are independent. See is an independent person and he is answerable और लायबल टू ओनर्स और शेयर होल्डर। यहाँ आंसरेबल का मतलब ये नहीं कि आप, आप, आप कोई, आ, उनसे पूछ के काम करोगे, इसका मतलब है कि मुझे ऑडिट में जो भी मिलेगा final findings that I will tell you. Okay, an accountant, हाँ।
करेक्ट। कहां पे? The audit responsibility is to review the financial statement. हाँ बिल्कुल सही पकड़ा आपने, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट नहीं, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन ही है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, गुड ऑब्जर्वेशन। आगे आओ, पॉइंट नंबर सेवन। नहीं नहीं गलत है तो उसको सही करना पड़ेगा। लास्ट वाला पॉइंट देखेंगे, सेवन नंबर का पॉइंट काट दीजिए आप, कुछ काम का नहीं है। Accounting is done as per principle set by Indian accounting standards, auditing is done as per account. मेरे को लगता है इन सब में सबसे इंपॉर्टेंट डिफरेंस यही वाला है, <laughs> बाकी तो और कोई डिफरेंस के पॉइंट है भी नहीं। तो ये आपको थोड़े से डिफरेंसेस याद रखने हैं। अब आता है एक आगे ऑडिटिंग एंड इन्वेस्टिगेशन। तो यहां से ना बेटा बहुत कुछ अब बदलने वाला है, और ऊपर जो हम ऑडिटिंग की डेफिनेशन पढ़कर आए थे ना वो भी बदलने वाली है, ठीक है। तो जरा ध्यान से सुनिएगा अच्छे से। एक टर्म होता है इन्वेस्टिगेशन, ओके, और एक टर्म होता है ऑडिटिंग। अगर आप दोनों में दोनों को की का काम देखेंगे तो आपको दोनों एक जैसे ही लगेंगे, दोनों में आपको कोई ऐसा डिफरेंस नजर आएगा नहीं, पर डिफरेंस है। ऑडिटिंग में क्या होता है, जिस अकाउंट्स को बनाने में, है ना, ध्यान से सुनना अच्छे से, एंटिटी को पूरा एक साल लगा, and that too with many people, बहुत सारे लोग होंगे ना अकाउंटिंग डिपार्टमेंट में, दो चार पांच, और दो चार पांच ही क्यों, वो तो सिर्फ एंट्री करने वाले लोग हैं, वो जो बिल वाउचर इकट्ठे हो रहे हैं वो तो पूरे ऑर्गेनाइजेशन से आते हैं। सेल्स वालों ने सेल्स का बना के भेजा होगा, परचेज वालों ने परचेज का, तो इतने सारे लोगों को मिलकर एक साल लगा accounts P and L balance sheet बनाने में। और मुझसे आप ये चाह रहे हो कि मैं आऊं एक अप्रैल को और दस दिन में, पंद्रह दिन में, महीने भर में तुमको ऑडिट करके दे दूं, इज इट पॉसिबल? तो मेरे को तो जब, जब तुमको बनाने में एक साल लगा तो टेक्निकली मुझे चेक करने में तो दो साल लगने चाहिए। चलो दो साल नहीं तो कम से कम आठ दस महीने तो। अब आप सोचो दो हजार बाईस तेईस जो निकल गया उसकी ऑडिट तो तेईस चौबीस में होगी, क्योंकि ईयर एंड होने के बाद ही होगी। अब मैं उसको ऑडिट कर रहा हूं and I get the report in January two thousand four twenty four. तो मैंने बोला सर ये आपकी बाईस तेईस की रिपोर्ट है। मैंने बोला सर दो महीने और रुक जाते, तेईस चौबीस की भी हाथ के हाथ ले आते, बाईस तेईस की तो अब आप लाए हो दस महीने बाद, दो महीने बाद तो तेईस चौबीस भी खत्म हो जाएगा, तो क्या करें इस रिपोर्ट का? And they are actually right, क्योंकि बाईस तेईस में जो जो हुआ होगा गड़बड़ कुछ भी गलत, उसको सही कब करते तेईस चौबीस में। अब साला तेईस चौबीस तो एंड हो गया, तो जितनी गलतियां होती रही बाईस तेईस में वो सब तेईस चौबीस में भी हुई। कब सुधरेंगी? चौबीस पच्चीस। क्या फायदा रहा ऑडिट कराने का? बात उनकी भी ठीक है लेकिन बात मेरी भी तो ठीक है, मैं कैसे दो महीने में तीन महीने में ऑडिट करके दूं आप? तो हमने एक तरीका निकाला कॉल्ड सैम्पलिंग। सैम्पलिंग समझते हो? सैम्पलिंग मतलब instead of checking all the transactions of any year we take sample of few items. Sample is to be selected properly, ऐसे रैंडमली नहीं, कोई सा भी आइटम नहीं, थोड़ा तरीके से, कुछ परचेस के, कुछ एक्सपेंसेस के, कुछ डायरेक्ट एक्सपेंस के, कुछ इनडायरेक्ट एक्सपेंस के, कुछ इनकम के, ऐसे सैंपल बनाएंगे properly with some methods of sampling, और उस सैंपल को एग्जामिन कर लेंगे। Like for example there are thousand transactions recorded in the financial statement, we have selected only fifty transactions out of it. Okay, कोई हिंदी मीडियम का भी है क्या आप में से यहाँ पे? नहीं है ना। सो हमने उसमें से पचास ट्रांजेक्शन को चूज कर लिया, उनको एग्जामिन करा, एंड अगर हमें लगा ठीक है ये ट्रू एंड फेयर है, will express an opinion on the whole financial statement true and fair, correct, it's called sampling. यही हो सकता है यार अभी दो तीन महीने के अंदर तुमको ऑडिट रिपोर्ट चाहिए तो कहां से लाऊंगा, सैम्पलिंग तो करना पड़ेगा ना। बात समझ में आई? लेकिन क्या ये तरीका सही था क्या? पचास ट्रांजेक्शन चेक करके एक हजार पे आप सही ओपिनियन बना सकते हो क्या? बोलो, सोचो आराम से एक बार और मन से सोच लो। नहीं कर सकते, गलत ओपिनियन हो जाएगा। चलो थोड़ी देर के लिए उसको उठा के साइड में रख देते हैं, वापस पीछे चलते, पीछे चलते हैं। ब्लड टेस्ट हुआ तुम्हारा आज तक कभी? सबका हुआ होगा। तो डॉक्टर क्या करता है, ब्लड टेस्ट के लिए पूरा ब्लड बाहर निकाल लेता है, इस ऐसे केन में भर लेता है बड़ी वाली में, और आप यहाँ बिना ब्लड के ऐसे लटके हुए बैठे हो, क्योंकि सैंपलिंग तो नहीं कर सकते ना। फिर वो पूरा ब्लड ले जाता होगा, आपको वहां कोने में बिठा दिया, आपके अंदर ब्लड नहीं है, व्हाइट हो रखे हो आप पूरे, और ऐसे लटके पड़े हो आप, दो चार को रस्सियों से बांध रखा है। फिर एक घंटे, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद ब्लड का टेस्ट करके लाएगा। फिर आप, आप पूछे सर वो टेस्ट हो गया क्या? डॉक्टर कह रहा है रुक जा दस मिनट। सर दस मिनट बाद ना हो तो मत ही लाना <laughs> अब जरूरत तो वैसे भी नहीं पड़ने वाली। ऐसे ही करता है ना डॉक्टर ब्लड टेस्ट, नहीं करता ऐसे तो कैसे करता है?
ब्लड तो पूरा सेम ही होता है।
हाँ, ये बड़ी अच्छी बात कही आप। तो थोड़ा सा ब्लड निकाल लेता है और उसके बाद उसमें बताते हैं देख इस वाले में मलेरिया नहीं है, इस वाले में। मैं सर बॉडी में बताओ ना। बोले यार इस वाले ब्लड में, इतने से ब्लड में, ये वन एम एल ब्लड में तेरे को मलेरिया नहीं है, ऐसे बताता है कि डॉक्टर? पूरी बॉडी के लिए बताता है ना। उसके ऊपर तो कभी क्वेश्चनिंग नहीं करी आपने, सैंपलिंग करा तब तो नहीं बोले आप कभी, वहां तो आपकी जिंदगी का सवाल था। कैसे पूरा सेम होता है ब्लड बॉडी में, पागल है क्या? ऐसे किसने बोला? साइंस नहीं पढ़ी क्या, बायोलॉजी नहीं पढ़ी क्या? इतनी तो बायोलॉजी सबने पढ़ी होती है यार। बायोलॉजी में रिप्रोडक्शन चैप्टर के अलावा और भी चैप्टर होते हैं यार, हैं? ये तो सबने पढ़ा। पूरी बॉडी में यहाँ पे पंपिंग सिस्टम होता है, हार्ट में पढ़ा होगा ना, यहाँ पे वॉल्व्स होते हैं, उसका काम ब्लड को प्यूरिफाई करना होता है, ये तो सबने पढ़ा। अच्छा चलो कोई बात नहीं, छोड़ो इसको, छोड़ो, सब बेकार है साले गधे हैं। मम्मी की बात करते हैं अपन, मम्मी की बात करते हैं। मम्मी घर पे चावल बनाती है, तो जब चावल बनाती है तो सारे चावल को दबा के देखती होगी ना, इससे बना नहीं बना। अच्छा ऐसे नहीं करती क्या मम्मी? अच्छा तो छोले में करती होगी फिर, राजमा में तो हंड्रेड परसेंट करती होगी यार। ऐसे ये तो तुम झूठ बोल रहे हो यार। एक दो निकाल के देखती ना। आज तक बचपन से लेके अब तक कितनी बार तुम्हारे मुंह में कच्चे चावल आए या राजमा या छोले आए? क्यों? मम्मी को बोलो ना, mummy this is not the right way of doing the examination of rajma, पूरे क्यों नहीं चेक करे आपने? मम्मी कह रही बेटा इसके बाद इसमें चीनी मिला देना, हलवा बन जाएगा, वैसे भी कोई जरूरत नहीं रहेगी चावल खाने की तो। नहीं ना, अरे sampling is an authentic method.
ऑथेंटिक मेथड सब करते हैं, और प्रोफेशनल नॉन प्रोफेशनल हर चीज, बस एक फर्क होता है, सैंपलिंग करने का तरीका। डॉक्टर ने वापस से रिवाइज करते हैं, आपकी पूरी बॉडी में ब्लड है ना, आप ब्लड टेस्ट के लिए गए, भैया ने जैसा बताया ब्लड तो पूरी बॉडी में सेम है, डॉक्टर ने वहीं से फेंक के पत्थर मारा, सीधा आपके अलग, आप गए और डॉक्टर ने खोपड़ी नीचे करी, बॉटल में इकट्ठा करा और ले लिया। कोई प्रॉब्लम है क्या? चलो कोई बात नहीं, ये तो थोड़ा ज्यादा हो गया, दूर से फेंका, पास में अगर चक्कू लगाया कट, बॉडी में तो ब्लड सेम ही है ना, चलो यही क्यों घुसेड़ रहा है फालतू, तू जबरदस्ती घुसाया जा रहा है, यही क्यों लगानी तेरे को? अरे पूरी बॉडी में ब्लड है भाई, कहीं से भी ले ले, सेम ही तो होता है, होता है ना। वो तो मस्ती मजाक की बात है, लेकिन लॉजिक की बात कर रहे हैं, वो तो आपकी, मैं तो ऐसी हंसी मजाक में कह रहा हूं। यहीं से क्यों लेना है बॉडी में ब्लड, यहां से यहां से क्यों? रीजन हो क्यों? हार्ट से रिलेटेड यार, पूरी बॉडी है यार। अरे नहीं ऐसा नहीं, आप सही बोल रहे हो लेकिन गलत बोल रहे हो। मैं बताता हूं गलत क्यों। सही इसलिए क्योंकि हार्ट से रिलेटेड है ये तो बोला, पर गलत इसलिए बोला क्योंकि रीजन गलत दे रहा है। बॉडी में, पूरी बॉडी में ब्लड होता है, ब्लड सर्कुलेट होता रहता है। यहां पे हमारे हार्ट में, बॉडी में जो ब्लड होता है वो प्यूरिफाई होता है। हमारी खुद की, खुद का भी तो इम्यून सिस्टम होता है ना। यदि आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम हटा देना तो आप बिस्तर से नहीं उठ पाओ। पता है एड्स किसी को होता है, उसमें क्या होता है, उसमें बॉडी का इम्यून सिस्टम खत्म हो जाता है, और कोई बीमारी नहीं है उसमें। एड्स का मतलब आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम वर्क जीरो। अब आपकी बॉडी में कहीं भी चोट लग गई तो सही नहीं होगी, आपके अंदर कोई वायरस घुस गया, जो कि हमारे तो यार डेली लाइफ में अपन तो इंडिया में वो वाले गोलगप्पे खाते हैं, हैं? ओ अभी यार अपने तो सारा वही चलता रहता है। छी नहीं, ऐसे ही करते हैं दीदी, ऐसे करने से कुछ नहीं होता, ऐसे ही करते हैं, सब ऐसे ही करते हैं, वो तुम्हारे सामने नहीं करते हैं। तो फिर तो फिर डॉक्टर क्या करता है, बॉडी क्या करती है, ब्लड पंप होके यहाँ आता है, प्यूरिफाई होता है, और प्यूरिफाई होके वापस पंप करता है, पंपिंग करता है ना हार्ट, वो पंप होके बॉडी में ब्लड सबसे पहले यहां जाता है, राइट, सबसे पहले यहां आता है। तभी तो हार्ट अटैक आता है तो हाथ में दर्द होता है ना, क्यों होता है? क्योंकि वो ब्लड का फ्लो बढ़ जाता है। यहां जो ब्लड आता है सबसे प्यूरिफाइड ब्लड होता है, यानी इसमें अगर किसी बीमारी के जर्म्स नहीं है तो इसका मतलब वो बीमारी तो आपकी बॉडी का इम्यून सिस्टम अपने आप ठीक कर देगा, उसके लिए आपको एक्सटर्नल मेडिकेशन की जरूरत नहीं होती। कहीं से भी अगर ब्लड ले लेंगे ना तो रियल वैल्यूज नहीं पता चलती हैं बॉडी की। That is what the reason of taking. Mummy, चलो छोड़ो मम्मी वाला बात करते हैं, चावल ऐसे साइड में से लेती मम्मी या बीच में, ऐसे बीच में डाला चमचा और नीचे से निकाला, ऐसे कभी लिया क्या?
Side.
साइड में से लेती ना, क्यों लेती है साइड में से? पूरी में से कहीं से भी ले सकते हैं ना, साइड में से ही क्यों?
सबसे परफेक्ट, सब जो हीट होती है ना वो ऐसे फ्लो करती है, तो बीच का जो हिस्सा होता है वो सबसे पहले कुक होता है। अब आपने बीच में सैंपल उठाया, वो तो कुक्ड है, आपने उठा लिया, पता लगा साइड वाले रह गए। मम्मी को नहीं पता ये टेक्निक, लेकिन actually this is a technique, this is a reason कि हम सैंपल, यानी अगर आप सैंपलिंग कर रहे हो तो कोई बुराई नहीं। अभी पूरे डिस्कशन का मुद्दा क्या है, बीच में रुकूंगा एक मिनट, एक मिनट, हाँ। सैंपलिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, sampling is an authentic method provided आप सैंपलिंग सही तरीके से कर रहे हैं। समझे आप मेरी बात? सैंपलिंग करने में कोई बुराई नहीं है, सैंपलिंग से रिजल्ट एक्यूरेट आता है, हाँ आता है, <clears throat> 99% एक्यूरेट आएगा, हम गारंटी दे रहे हैं आपको 99%। आज तक कितनी बार आपकी ऑडिट वो, ब्लड टेस्ट रिपोर्ट गलत हुई, या कितनी बार मम्मी के खाना गलत हुआ? कभी भी नहीं हुआ ना। आज तक हम सालों से ऑडिटिंग कर रहे हैं सैंपलिंग पे, सही हुआ ना। पर यार मेथड तो फॉलो करना पड़ेगा ना यार, टेक्निक तो फॉलो करनी पड़ेगी। So auditing through sampling is an authentic way provided the sample have been taken in the right manner. Clear? और अगर आप नहीं करोगे तो ऑडिट नहीं कर पाओगे, आप समझो पूरे साल लग जाएगा ऑडिट करने में, हम कर ही नहीं पाएंगे। और जिस इंटेंशन, जिस ऑब्जेक्टिव के साथ आपने ऑडिट कराना, वो ऑब्जेक्टिव अचीव ही नहीं हो पाएगा। दिसंबर में, जनवरी में आप ऑडिट रिपोर्ट दे रहे हो, कोई मतलब निकल रहा है क्या? बस ऑडिट हो रही है, काम कुछ नहीं आ रही है। इसलिए हमने क्या कहा, जल्दी ऑडिट करना है लेकिन जबरदस्ती नहीं करना है, तो सैंपलिंग करेंगे ना ऑथेंटिक मैनर। ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम क्यों है ये मैं बाद में बताऊंगा। ऐसे ऑडिटिंग होती है। हाँ, अब आप बोलें, कुछ बोलना चाह रहे थे आप? सोच समझ के नहीं, हम टेक्निक्स बताएंगे आपको, सैंपलिंग के मेथड्स है हमारे पास बकायदा, उन मेथड्स को यूज करके आपको लेना है, ठीक है। और फिर दो तीन बातें और बताएंगे, प्रोफेशनल जजमेंट एक वर्ड होता है, बट मेनली आप याद रखिए मेथड्स हैं, इसके लिए भी पूरा एक चैप्टर हमें पढ़ना है अलग से, ऑडिट सैंपलिंग। अब प्रॉब्लम क्या है, देखो सैंपलिंग सैंपलिंग होती है। आज से करीब पांच साल पहले 2019 में बनी पार्क में एक लैब में एक महिला ने ब्लड टेस्ट कराया। She was pregnant seven months, और प्रेगनेंसी में हर महीने टेस्ट होते रेगुलर, तो उसने कराया। You will be shocked, उसकी सैंपल, उसकी ब्लड टेस्ट रिपोर्ट में एड्स पॉजिटिव। अब आप सोचो, हम लोग जिस तरह की सोसाइटी में रहते हैं वहां पे एड्स वर्ड आते ही दिमाग एक ही जगह घूमता है हमारा और बाकी जगह जाता ही नहीं। Second, she was pregnant, so definitely there was a like chances कि वहां पे पास ऑन हो जाए या कुछ हो, तो डरना तो लाजमी ना यार आदमी, किसी के भी, भगवान ना करे किसी के भी हो, लेकिन आप सोचो कोई मलेरिया डेंगू हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर एड्स पॉजिटिव, एचआईवी पॉजिटिव का मतलब तो वो घबरा गई बुरी तरीके से, कोई भी होगा घबराएगा। दोबारा टेस्ट कराया दूसरी लैब में नेगेटिव, थर्ड में कराया नेगेटिव, फोर्थ में कराया नेगेटिव, मतलब पहले वाले की रिपोर्ट गलत थी। केस कर दिया, लाजमी था, करना ही था, क्योंकि वो जो आप सोचो जितनी देर में उसके दूसरे लैब की रिपोर्ट नहीं आ गई होगी तब तक उस महिला की आप हालत देखो क्या हुई होगी, दो चार आप और हम शायद इमेजिन भी नहीं कर सकते, है ना। और जब तक चारों की रिपोर्ट नहीं आ गई होगी तब तक उसका दिल बैठा जा रहा होगा। तो उसने कोर्ट पे केस कर दिया, बुलाया लैब वालों को, भैया आओ, ये सब सच्चे घटना है, इसमें कोई काल्पनिक पात्र नहीं है।
अब वो लैब में, तो लैब वाले ने बोला सर ये रिपोर्ट में ना नीचे नीचे जाके पढ़ो आप, जज साहब को बोला the sample, this these tests have been conducted based on the sample and the sample has some inherent limitations. Inherent limitations मतलब though we apply all the procedure, लेकिन यार अब सैंपल तो सैंपल है ना, 1% चांस है, करेक्ट, 99% आ जाएगा सही, पर 1% चांस है कि शायद आपका ओपिनियन गलत हो जाए, करेक्ट। तो सैंपलिंग का ये एक छोटा सा ड्रॉबैक होता है। लेकिन आप ये भी तो देखो 99% एक्यूरेसी है, है 99%, इसीलिए सैंपलिंग इज गुड। बट अगर आप एब्सोल्यूट ओपिनियन चाहते हो ना तो फिर सैंपलिंग पे नहीं जाना चाहिए। अब आपको दो में से एक बातें चुननी है, क्या, या तो आप 10-11 महीने का वेटिंग पीरियड लेके और एब्सोल्यूट ओपिनियन ले लो, या तो आप 4 महीने में 3 महीने में ऑडिट करवा लो 99% एक्यूरेसी के साथ। हमने दूसरा वाला चुना, नहीं चाहिए 100% एक्यूरेसी, पर फायदा तो मिले यार, ऑडिटिंग है। आज अगर हम 100% एक्यूरेसी के लिए बैठे रहेंगे तो जो 10 महीने तक फ्रॉड्स होते रहेंगे, एरर्स होती रहेंगे, उनको कौन अफोर्ड करेगा? टाइम मत देखे, अभी टाइम बहुत है, टाइम मत, ये जो तुम चोरी चोरी चुपके चुपके टाइम देखते हो ना, सब पता चलता है हमको, ठीक है। तुम हमको उल्लू नहीं पटा सकते हैं, तुम ये जो देख लेते हो ना धीरे धीरे, हैं, ये सब पता चलता है हमको, अभी टाइम बहुत है, ठीक है। तो हमने सेकंड वाला मेथड चुना, लेकिन कभी-कभी सर्कमस्टेंसेस ऐसी होती हैं जहां पे हमें एब्सोल्यूट ओपिनियन चाहिए। एब्सोल्यूट समझते हो ना, इफ एंड बट नहीं, पॉसिबिलिटी नहीं, हाँ या ना, यानी इस आइटम में फ्रॉड है या नहीं, तो और है तो कितना है, कहां है, that with that particular data. तो उस केस में फिर ऑडिटिंग नहीं करा सकते ना, फिर क्या कराते हैं, investigation. So auditing and investigation as such there is no difference. Investigation is like examining 100% with, और जब आप 100% दे रहे हो तो फिर आप ओपिनियन क्यों दोगे? फिर तो मैं अश्योरेंस दूंगा ना, सीधा बोलूंगा ना है या नहीं। ओपिनियन का मतलब मेरी, जैसे डॉक्टर ओपिनियन देता है, मेरी ओपिनियन में इसका वो करा, फिर आप डॉक्टर से बोलोगे सर लेकिन इसके बाद एकदम सही तो हो जाएगा ना। अरे यार डॉक्टर मैं कह रहा हूं ना, नहीं सर लिख के दोगे क्या सही, ऐसा लिख के दोगे क्या डॉक्टर से बोल रहे हो आप, लिख के दे देगा डॉक्टर? क्यों? ओपिनियन। एक आध परसेंट चांस है कि गलत हो जाए, वो भी आपकी बॉडी में घुस के तो देख नहीं रहा बेचारा, वो भी वो एक्सरे या एमआरआई या जो भी वो अपना कर रहा है, है ना, उसके हिसाब से देखेगा ना। इसी तरीके, लेकिन जब मैंने 100% इन्वेस्टिगेशन ही कर लिया तो फिर ओपिनियन का क्या मतलब रह गया? फिर क्या दिया जाता है? एक्यूरेट अश्योरेंस दिया जाता है, करेक्ट। लेकिन ये तो आप भी समझ गए कि इतना टाइम तो हमारे पास होता नहीं, तो इन्वेस्टिगेशन कभी भी पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का नहीं होता, जनरली तो नहीं होता, कोई बहुत ही एक्सेप्शन केस है तो अलग बात है। जनरली ये किसी ना किसी आइटम का होता है। फॉर एग्जाम्पल बैंक आपको लोन देना चाहता है, आपका पी एंड एल बैलेंस शीट अच्छा है, ऑडिट रिपोर्ट देगा ट्रू एंड फेयर है, लेकिन बैंक को फिर भी डाउट लग रहा है आपके एसेट्स के ऊपर जो आप गिरवी रखने वाले हो ना, बैंक को डाउट लग रहा है यार ये जो आप स्टॉक बता रहे हो चालीस करोड़ का, जिसके ऊपर आप हमसे पच्चीस करोड़ का लोन मांग रहे हो, तो बैंक को आपके पी एंड एल सही लगा, ट्रू एंड फेयर है, पर उसको डाउट है आपके स्टॉक के वैल्यू, राइट। अब कल को आपने चालीस करोड़ का स्टॉक गिरवी रखे, पच्चीस करोड़ का लोन ले लिया और पता चला स्टॉक का वैल्यू है ही बाईस करोड़, बैंक तो गया। तो बैंक ने कहा सर ऐसा है स्टॉक स्टॉक का इन्वेस्टिगेशन करा लो, करेगा वही सीए, राइट, वही तरीका है जैसे ऑडिट करते हो वैसे ही, पर यहां इन्वेस्टिगेशन हंड्रेड परसेंट होगा। तो मुझे स्टॉक का कब परचेस करा, कितना माल बिका, स्टॉक एक्चुअल में है या नहीं, फिजिकली भी देख कर आऊंगा है या नहीं, डब्बे खोल खोल के देखूंगा मैं ऐसे है या नहीं, पता चला डब्बे पैक्ड है अंदर कुछ है ही नहीं, है ना, ऊपर ऊपर के चार डिब्बों में माल है अंदर के में है ही नहीं, एक एक डिब्बा चेक किया जाएगा, फिजिकल एग्जामिनेशन होगा, सेल्स के बिल देखे जाएंगे, परचेस के बिल देखे जाएंगे, सब देखा जाएगा और फिर मैं बैंक को लिख के दूंगा yes we found stock value या स्टॉक वैल्यूड फोर्टी करोड़ या what ever the value या जो भी एक्चुअल है, इसको बोलते हैं इन्वेस्टिगेशन। समझ गए दोनों में फर्क? अब इन्वेस्टिगेशन टाइम कंज्यूमिंग है और उतना यूज भी नहीं है, तो ये बहुत स्पेसिफिक पर्पस के लिए होता है। जैसे ऑडिट जनरलाइज है ना, हमने कंपनीज में क्या लिखा, सब कंपनी को कराना पड़ेगा, हर साल कराना पड़ेगा। इन्वेस्टिगेशन में कहीं नहीं लिखा हुआ है, it is always specific according to the need. जरूरत पड़ेगी कराएंगे। आज मान लीजिए ये भैया इनका बिजनेस खरीद रहे हैं, यार अब इसका डरना तो लाजमी है ना, है ना। इसने उसने दिखा दी ऑडिट रिपोर्ट, वो कह रहा है सर ऑडिट रिपोर्ट है तीन साल का, लेकिन इसके मन में फिर भी डर है क्योंकि पैसे दे रहा है भाई, और ये कोई बिजनेस परचेज इरिवर्सिबल डिसीजन तो है नहीं ना यार, ऐसा तो है नहीं कि आज बिजनेस खरीदा कल मेरे को पसंद नहीं आ रहा वापस ले जा रिटर्न, ये तो ऑप्शन नहीं है ना, दो पांच सौ करोड़ लग जाएंगे बेचारे के यार, तो बंदा तो अश्योर करेगा ना। इसने कहा भाई देख यार तेरे सब तो ठीक है, लेकिन ये जो एसेट्स में तेरी जो इंटेंजिबल एसेट्स हैं ये मेरे समझ में नहीं आ रही, तूने गुडविल दिखा रखा है, ट्रेडमार्क दिखा रखा है, पेटेंट दिखा रखा है, मेरे समझ में नहीं आ रहा, मैं कराऊंगा इन्वेस्टिगेशन, तेरे को अगर इन्वेस्टिगेशन एक्सेप्टेबल है तो ठीक, वरना तेरा बिजनेस तेरे पास रहा। कराएगा बंदा यार इन्वेस्टिगेशन, तो उसने करवा लिया इन्वेस्टिगेशन, देखिए मत उसके पास है भी नहीं, ठीक है। That is why we investi we conduct investigation in some of the cases. जहां पे अब देखो दोनों में डिफरेंस, जनरल डिफरेंस देखेंगे। सैंपलिंग इज अलाउड, इसको छोड़ दो अभी, सीधा यहां पर आओ। Audit is an independent examination of financial information. Audit और अच्छा इसमें भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मुझे बतानी बाकी है जो अब आज के लेक्चर में तो नहीं हो पाएगी, कल बताएंगे, लेकिन पहले ये डिफरेंस पढ़ लो। ऑडिट कंप्लीट फाइनेंशियल स्टेटमेंट की होती है, it may be for whole financial statement और part of financial statement. Most of the cases में ये पार्ट ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट ही होती है। It is on sampling basis, it is not on the sampling basis, there is no sampling.
Objective is general to express opinion on financial statement. यहाँ पे पर्पस या ऑब्जेक्टिव स्पेसिफिक होगा, right. It is general in nature, it is specific in nature. यहाँ पे हम क्या देते हैं? रीजनेबल अश्योरेंस। यहाँ क्या जाएगा? एक्यूरेट या एब्सोल्यूट अश्योरेंस। ओके, बात समझ में आ गई अच्छे से। वैसे तो हम अभी जो प्रॉपर इसका फॉर्मेट है वहां पे हम पढ़ेंगे, बट एक ये जनरल ये आइडिया होना चाहिए। क्लियर? अच्छा, अब देखो यहाँ पे ऊपर एक चीज और है, sampling is allowed to provide proper sampling methods for followed, हम आगे पढ़ेंगे, but gives only reasonable assurance. Sampling आपको कभी भी एब्सोल्यूट अश्योरेंस नहीं दे सकता, not absolute, ये तो कभी भी नहीं होगा, कभी नहीं होगा। अच्छा, कोई कितना भी क्लेम कर ले ऑडिटिंग में, ये हमेशा याद रखना, ऑडिट में हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी नहीं। वो एक अलग बात है कि गलती से मम्मी चावल बनाती है ना, कभी नहीं आए होंगे कच्चे, लेकिन फिर भी पॉसिबल है, कभी आ जाए तो आ सकते हैं। ऐसे कोई मम्मी स्टैम्प पेपर पे लिख के नहीं देगी आई अश्योर you, है ना। हाँ, एक बेलन जरूर मार देगी <laughs> अगर ये मांग लिया आपने सर्टिफिकेट तो, है ना। तो अश्योरेंस नहीं दे, डॉक्टर कभी आपको अश्योर नहीं करता। कोई डॉक्टर ट्रीटमेंट जब आपको लिख के देता है तो ये गारंटी नहीं देता सही करके भेजूंगा यहाँ से, और अगर ऐसे देता है गारंटी तो ओरली दे देगा, लिख के तो नहीं देगा ना। बोले सर प्रिस्क्रिप्शन पे नीचे लिख दो गारंटेड, ऐसे नहीं देता ना, क्योंकि professionals can never give you guarantee. Clear? आगे बात समझ में अच्छे से। चलो एक बार ऑडिट एंड इन्वेस्टिगेशन में फर्क देखते हैं, और जिन बच्चों को जाने की जल्दी लग रही है वो अभी भी वेट करें क्योंकि पांच मिनट अभी बाकी है, है ना। अब तुम नींद आ रही हो, बोर हो रहे हो, ऑडिटर मत बोलो, चार्टेड अकाउंटेंट। ऑडिटर तो उसको बोलेंगे जो ऑडिट करेगा। Okay, auditor is like for temporary, जब तक आप ऑडिट कर रहे हो तब तक ऑडिटर हो। मैं ऑडिटर नहीं हूं, मैं चार्टेड अकाउंटेंट हूं। जब मैं DCC की ऑडिट कर रहा हूं तब आप मुझे ऑडिटर बोलो। हाँ, आपने मेरा नाम ही ऑडिटर रख दिया, वो ऑडिटर जा रहा, ऑडिटर जा रहा है। ऑडिटर नहीं, चार्टेड अकाउंटेंट बोलो। चार्टेड अकाउंटेंट करता है, हाँ जनरली चार्टेड अकाउंटेंट करते हैं, राइट। पर अगर किसी ऐसे आइटम की आप इन्वेस्टिगेशन कराओगे जो कि नॉन फाइनेंशियल नेचर का है, तो you might need to call some other professional. For example, अगर आप भैया को इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी पे डाउट लग रहा है तो उसके लिए फिर चार्टेड अकाउंटेंट को बुलाने का कोई लॉजिक नहीं रह जाता ना, किसी मैकेनिकल इंजीनियर को बुलाओ तो वहां पे वो इन्वेस्टिगेशन करें, ठीक है। आओ ऑडिट एंड इन्वेस्टिगेशन देखो। It is to be noted that both auditing and investigation have a fact finding character. Both involve systematic and critical examination. ये तो हमने कहा ना कॉमन तो है ही, of the available evidences, yet these are quite distinct from each other. क्या डिफरेंसेस है देखें, जो मैंने काट रखा है आप भी उसको काट सकते हैं जब आपको नोट्स मिले।
Auditing is an independent and systematic examination. बस उधर देखो, investigation is examination of accounts and records with a view to, mind the word, ascertain any fact. Ascertain का मतलब आपको फैक्ट फाइंड आउट करना है, यानी अगर इसने बोला मुझे कि सर आप प्लीज चेक करके बताओ कि वाकई में इसका स्टॉक 40 करोड़ है या नहीं, तो मुझे ये फैक्ट फाइंड आउट करना है कि स्टॉक 40 करोड़ है या नहीं, और अगर नहीं है तो कितना कम है, और अगर है तो फिर लिखूं, तो फैक्ट फाइंड करना है, ओपिनियन नहीं। Second, the audit has a wide scope, क्योंकि ऑडिट में सब कुछ चेक करते हैं, चाहे थोड़ा थोड़ा चेक करें लेकिन करेंगे सारा check. Same investigation, scope of investigation on the other hand is limited. कितना लिमिटेड? जितना आप हमें बताओगे। Now it could be limited in in context to the number of items, और it could be limited in context of period. For example, इसने मेरे को बोला कि सर आपको जो है सिर्फ स्टॉक का करना है, so it is limited in terms of item. He said sir आपको सिर्फ छह महीने का इन्वेस्टिगेशन करना है लेकिन पूरे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का करना है, so this is limited in terms of period. Objective, the audit accounts and records are verified to the truth and fairness. Investigation is for the special purpose. Audit procedure, the audit is conducted in accordance with generally accepted auditing principles. Investigation के लिए देखो एज सच तो हमारे पास कोई स्टैंडर्ड्स है नहीं, जैसा क्लाइंट बताएगा उसके अकॉर्डिंग ही हम लोग करते हैं, राइट। या जो भी आपके सेट स्टैंडर्ड्स हैं ऑडिटर के खुद के, वो कोई प्री सेट स्टैंडर्ड्स हमारे पास अवेलेबल नहीं। ओके, क्यों नहीं है? क्योंकि हो ही नहीं सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि पर्पस नहीं पता ना इन्वेस्टिगेशन का। आप बताओगे, अब आप बताओगे तभी तो उसके हिसाब से सेट करूंगा ना। एविडेंस वाला पेंडिंग हमने भी छोड़ा हुआ है, आगे एक चैप्टर आएगा तब डिस्कस करेंगे। Approach, it is not suspicious, most most important difference. Auditing कभी सस्पिशियस नेचर के साथ चालू नहीं की जाती। Auditing is a general exercise, हर साल होगी। हमने माना है कि हम लोग कंपनी के बीओडी पे ब्लाइंड रिलायंस नहीं कर सकते जनरल नेचर का, लेकिन इन्वेस्टिगेशन कब करते हैं? जब वाकई में जैसे बैंक को सस्पिशियसनेस नजर आई ना स्टॉक में तो करा, इसको भी नजर आया कि यार इसके शायद एसेट्स का प्रॉपर या इंटेंजिबल एसेट्स प्रॉपर नहीं, तो अगर इसको आज कोई सस्पिशियस एलिमेंट नजर नहीं आता तो नहीं करते हम लोग। And the last, periodicity auditing is a routine exercise, so generally it is for the annually, but ऐसा कोई जरूरी नहीं है, आप क्वार्टरली भी करा सकते हो, बट जनरली एनुअली। बट इसका तो हम कुछ भी नहीं बता सकते, ये तो क्लाइंट आपको बताएगा कितने दिन का इन्वेस्टिगेशन होना है, कितने टाइम का होना है, ठीक है। तो ये डिफरेंस है। कल हम लोग, यस,
इन्वेस्टिगेशन में फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन
हाँ नहीं है ना, कोई जरूरी नहीं वो तो, लेकिन अगर चार्टेड अकाउंटेंट से करवा रहे हो तो फाइनेंशियल है।
मतलब वैसे
हाँ बताया ना, वो एक भैया ने एग्जाम्पल पूछा था ना अभी कि अगर मशीन की कैपेसिटी में डाटा प्रोडक्शन तो हम मैकेनिकल इंजीनियर से कराएंगे।
Which audit? Finance audit, cost audit और फर्स्ट लेक्चर में नहीं थे क्या आप? तीन तो लेक्चर हुए, ये भी याद नहीं है यार, फर्स्ट नहीं था, इसलिए सवाल पूछे आप। फाइनेंस ऑडिट अगर है तो सीए ही कर सकता है, cost audit only CMA, secretarial audit only CS. ये भी सब हम बोल रहे हैं स्टैट्यूटरी। अगर वॉलेंट्री है तो कोई सी कोई भी कर सकता है। वॉलेंट्री मतलब लॉ ने नहीं बोला कराने के लिए, ऐसे करा रहे हो आप, तो फाइनेंस ऑडिट भी cma कर सकता है, कॉस्ट ऑडिट सीए भी कर सकता है, ऐसे। ठीक है, बस आज के लिए इतना ही, बाकी कल करेंगे।